राजधानी Patna को मुख्यमंत्री Nitish Kumar 24 तारीख को बड़ी सौगात देने वाले हैं, जहां गंगा पथ का वो उद्घाटन करेंगे। तो सबसे ज़्यादा यानी सबसे लंबे समय तक बनने वाले इस मीठापुर आरओबी का भी मुख्यमंत्री के हाथों उद्घाटन होना है। आप देखिए ये नज़ारा, सामने Patna जंक्शन है और ये मीठापुर बस स्टैंड की तरफ से ये रास्ता आता है। ये रास्ता सीधे आपको विधानसभा की तरफ जाएगा, आर ब्लॉक का जो इलाका है वो, और उस तरफ डाक बंगला की तरफ जो जाने वाले लोग हैं उसको भी ये जोड़ता है। बहुत सारे ब्रिज का निर्माण राजधानी Patna में हुआ, लेकिन ये एक ऐसा ब्रिज है जो 2004 से जिनका निर्माण हो रहा है। इस को लेकर के राजधानी के लोगों को बड़ी उम्मीदें थी और बहुत लंबा इंतजार करना पड़ा। मीठापुर आरओबी, इस इलाके से लोग सब्जी मंडी की तरफ जाते हैं और ये रास्ता फिर विधानसभा का जो इलाका है उसको जोड़ देता है। 2004 में इसके निर्माण का कार्य शुरू हुआ था, उसके बाद से अब 2022 में ये कंप्लीट हुआ है और मुख्यमंत्री Nitish Kumar इसका 24 तारीख को उद्घाटन करने वाले हैं। ये मामला जो था निर्माण को लेकर के वो Patna हाईकोर्ट में लंबित था। ये मामला हाईकोर्ट में चला गया था, रेलवे की ज़मीन थी, इसको लेकर के बहुत विवाद हुआ राज्य सरकार के बीच में और इंडियन रेलवे के बीच में। उसके बाद ये मामला हाईकोर्ट में गया। हाईकोर्ट के बाद जो है जब ये मामला शॉर्ट आउट हुआ तो इसके निर्माण में जो बाधा थी वो दूर हो गई। आप देख सकते हैं कि पूरी तरह से बन करके तैयार हो गया है। मुख्यमंत्री Nitish Kumar राजधानी Patna के लोगों को बड़ी सौगात देने वाले हैं और इस मीठापुर आरओबी के निर्माण को लेकर के लोगों में काफ़ी उत्सुकता थी और लोग चाह रहे थे कि ये जो चालू हो जाए तो जो कनेक्टिविटी है Patna जंक्शन से मीठापुर जो पुराना बस स्टैंड है उस इलाके से डाक बंगला चौराहे की तरफ से आर ब्लॉक की तरफ से इसको ये जोड़ेगा। मुख्यमंत्री Nitish Kumar जो है परसों यहाँ पहुंचेंगे, यानी 24 तारीख को मुख्यमंत्री Nitish Kumar यहाँ पहुंचेंगे और इसका उद्घाटन करेंगे। राजधानी Patna के लोगों को बड़ी सहूलत मिलने वाली है। इस निर्माण को लेकर के काफ़ी दिनों से विवाद चल रहा था और ये मामला हाईकोर्ट में लंबित था। रेलवे की ज़मीन की अधिग्रहण का मामला था, इसको लेकर के ये मामला हाईकोर्ट में गया और अब ये बन करके तैयार हो गया है और मुख्यमंत्री Nitish Kumar जो है परसों इसका विधिवत उद्घाटन करने वाले हैं। जो निर्माण कंपनी थी उसको काफ़ी लंबे समय का इंतजार करना पड़ा और आखिरकार ये मामला जो है शॉर्ट आउट हो गया। ये रास्ता जो है इसमें अभी निर्माण का काम जारी है। ये मीठापुर सब्जी मंडी की तरफ ये जाएगा। इस ब्रिज में थोड़ा सा काम बचा है, इसका भी होगा। आप देख सकते हैं नीचे से जो है वो रेलवे लाइन है, यहाँ से ट्रेनें गुजरती हैं। इसी मामले को लेकर के हाईकोर्ट में ये मामला लंबित था।
इस इलाके को जोड़ने के लिए जो मीठापुर सब्जी मंडी की तरफ यानी यारपुर की तरफ जो जाता है, उसके निर्माण का काम अभी अधूरा है। अभी बहुत सारे स्लैब डालने बाकी हैं। इस काम को भी लगता है कि जल्द पूरा कर लिया जाएगा। लेकिन जो नए ब्रिज का निर्माण हुआ है उसका उद्घाटन मीठापुर आरओबी के नाम से ये जाना जाएगा और मुख्यमंत्री Nitish Kumar जो है कल इसका उद्घाटन करने वाले हैं। यहाँ पर पथ निर्माण मंत्री नितिन नवीन ने भी मुआयना किया था और ये जानकारी देखी। मुख्यमंत्री Nitish Kumar से हरी झंडी मिलने के बाद इसका उद्घाटन होगा। तो कुल मिलाकर के ये जो नया ब्रिज है, ये आप यहाँ से देखिए कितना खूबसूरत नज़ारा है। ये एक रिहायशी इलाका है और इस इलाके को लेकर के पहले से निर्माण के मामले को लेकर के विवाद हुआ था और ये मामला फिर न्यायालय में गया। न्यायालय में काफ़ी सुनवाई के बाद सरकार को बहुत सारी दलील देनी पड़ी। उसके बाद जो है इसके निर्माण का जो काम है वो मुकम्मल हुआ और ये 2004 से निर्माण इसका चल रहा था। लोगों को काफ़ी इंतज़ार था मीठापुर आरओबी का, इसलिए कि इस इलाके में भी जाम की जो समस्या है वो लगातार बनी रहती है। आप देख सकते हैं कि पूरी तरह से बन करके तैयार है, जो पिचिंग का काम है वो भी मुकम्मल हो चुका है। और सबसे बड़ी बात यह है कि जो साउंडलेस सिस्टम है, अटल पथ पे आपने देखा होगा कि ये जो इस तरह के, के जो प्लास्टिक का कवर लगाया जाता है, इसको कहा जाता है, ऐसी तकनीक से ये बनाया जाता है कि जो साउंड है, गाड़ियों की जो आवाज़ होती है वो रिहायशी इलाके में लोगों तक ना पहुंचे, लोगों की नींद ख़राब ना हो, इसको लेकर के इस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया गया है। तो कुल मिलाकर के राजधानी के लोगों को बड़ी सौगात और बड़ी राहत मिलने वाली है। मुख्यमंत्री Nitish Kumar जहाँ गंगा पथवे का उद्घाटन करेंगे, तो वहीं ये मीठापुर आरओबी का भी उद्घाटन करके जो bihar और राजधानी की जो जनता है उसे सुपुर्द करने वाले हैं। जाम से बड़ी जो समस्याएं होती थी उससे छुटकारा मिलने वाला है। राजधानी Patna में जो ब्रिज का जाल है वो लगातार मुख्यमंत्री Nitish Kumar की सरकार बनने के बाद बिछाया गया है और उसमें से भी एक बड़ा ये प्रोजेक्ट माना जा रहा था। 2004 से इसका निर्माण शुरू था, लेकिन ये मामला जब न्यायालय में गया और काफ़ी लंबी सुनवाई के बाद इसे हरी झंडी दी गई और आखिरकार मुख्यमंत्री Nitish Kumar 24 तारीख को इसका उद्घाटन करेंगे और राजधानी के लोगों को ये सौंप दिया जाएगा। कैमरामैन अकबर के साथ सीमा बख्तर, News4Nation, Patna.